डॉली, क्या हरियाणा के बाद महाराष्ट्र एक बड़ा सेटबैक है और Jharkhand का नाम लेकर कम से कम इस खलिश को भुलाने की कोशिश है कि भाई Jharkhand तो जीत गए?
देखिए गरिमा जी, ऐसा कुछ नहीं है। मैं महाराष्ट्र में जो इंडिया एनडीए की जीत हुई है उसके लिए उन्हें बधाई देती हूँ। और सबसे बड़ी बात, जिस तरीके से खुले तौर पर महाराष्ट्र में, अब मैं बोलूंगी तो बहुत सारे लोग बोलेंगे, लेकिन जो सच्चाई है, जिस तरीके से वहां करोड़ों रुपया खुलेआम बट रहा था महाराष्ट्र में, ये किसी से छुपा हुआ नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
जिस तरीके से वोटिंग परसेंटेज बढ़ गए, जिस तरीके से पोलिंग बूथ के कैमरास बंद कर दिए गए, ये भी सवाल है जो हम लगातार उठाएंगे।
हाँ
जहां इलेक्शन कमीशन आंख मूंद कर बैठ गया, जहां बहुत सारे मुद्दे गरिमा जी जो आपने खुद यहाँ पर गिनाए, चाहे किसानों का हो, एमएसपी का, महंगाई का हो, मराठा वाला मुद्दा हो, ओबीसी नॉन ओबीसी हो, उस तरीके के मुद्दों को आप फिर से बटोगे तो कटोगे।
हाँ,
और उसके अलावा बहुत सारे धर्म युद्ध, ऐसी ऐसी चीजें वहां ले आए। डिलीवरी के नाम पर आपने महाराष्ट्र की जनता को फिर से वही धर्म और जात में बांटने का प्रयास किया।
आ रही हूँ धर्म। हाँ
तो ये जो चीजें हैं ये भी वहां हुई है गरिमा जी, और उनको किसी भी वजह से आप नकार नहीं सकते।
हाँ,
आप अगर आज ये कह दें इलेक्शन कमीशन ने आंखों पर पट्टी बांध दी और कोई ऑब्जेक्शन नहीं उठाया, जगह जगह करोड़ों रुपए।
नहीं ये भी फिर डॉली, क्या इस बात पर भी एक्सेप्टेंस लाना चाहिए कि आपके काडर ने, आपके नेताओं ने उस तौर पर महाराष्ट्र में नैरेटिव बिल्डअप करने की कोशिश ही नहीं की, आपस में लड़ते ज्यादा दिखे बनिस्पत सत्ता पक्ष से लड़ने के?
देखिए गरिमा जी, ऐसा होता है कि जब जब जहां जीत जाते हैं वहां सारी चीजें ओके हो जाती
हाँ नहीं, मैं तो आंकड़ों से कह रही हूं ये बात, मैं इस नैरेटिव के साथ जा ही नहीं रही भाई।
है।
10 रैली प्रधानमंत्री मोदी ने की, 11 रैली योगी आदित्यनाथ ने की, 16 रैलियां देश के गृह मंत्री अमित शाह ने की, rahul gandhi ने बामुश्किल 3 रैलियां की हैं महाराष्ट्र में।
नहीं, देखिए मसल देखिए, हर कोई चुनाव जीतने के लिए लड़ता है, हारने के लिए तो नहीं लड़ता, कभी भी नहीं होता ये गरिमा जी।
हम्म
और जिस तरीके से कि महाराष्ट्र के जो निर्णय आया है, जनता ने जो मैंडेट दिया है, हम उसको विनम्रता से स्वीकार करते हैं, उस पर काम करेंगे, देखेंगे, इंट्रोस्पेक्ट करेंगे कहाँ कहाँ क्या कमी रह गई, आगे उस पर चर्चा करेंगे, उस तरीके से निर्णय लिए जाएंगे, संगठन में भी उस तरीके के बदलाव किए जाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
कोई भी पार्टी हारने के लिए कभी चुनाव नहीं लड़ती, अपनी पूरी ताकत लगा।
नहीं, लेकिन इतना शानदार स्ट्राइक रेट एनसीपी का, 10 सीटों पर लड़ी, 8 सीटें जीत गई लोकसभा में। आपकी कमजोर कड़ी uddhav thackeray को जरूर माना जा रहा था कि भाई 21 पर लड़े, 9 सीटें हासिल कर पाए, सबसे कमजोर स्ट्राइक रेट। आपका शानदार स्ट्राइक रेट 17 में से 13 सीटें लोकसभा में, कैसे पलटा ये पैसा? डॉली अनम्यूट कीजिए ना। हाँ नहीं, आपकी आवाज नहीं आ रही है धनंजय। सबसे